हेलो एब्रिवन चलिए देखिए आज हम क्लाश 10 का जो लेसन फर्स्ट है रासानी अब व्याएं हम समी करण ठीक है इसका जो NCRT कोस्टन से इसका सल्यूशन बताने जा रहे हैं ठीक है जितने इस NCRT सल्यूशन इसको बताएंगे इस वीडियो में यही बताएंगे ठीक है त देखें पहला देखें क्या दिया गया है ज्लाने से पहले मैंगनेशन रिबन में को साफ क्यों किया जाता है इसको जाने प paclir क ठीक है, साफ क्यों किया जाता है, क्यों किया जाता है, क्यों कि जो magnesium होता, ये भी क्या होता, kriya seal धात होता है, जैसे sodium है, potassium है, इन सब को kerosene मिट्टी के तेल में रखा जाता है, ठीक है, वैसे ही ये जो magnesium, ये भी क्या होता, kriya seal धात होता है, ठीक है, तो इसका solution क्या हो तो इसकी बाहरी सत्य वातावरण की आक्षीजन से ख्रिया करके magnesium oxide की परत बना लेती है ठीक है जब यह mg यह reaction देखे हैं ठीक है mg plus क्या होता O2 क्या बन जाएगा mg O बन जाएगा ठीक है तो देखें क्या होता जो magnesium oxide की यह परत काफी स्थिर होती है ठीक है क्या होती है काफी स्थिर होती है और आक्षीजन के साथ magnesium की पुने प्रतकिरिया की प्रतकिरिया को क्या करती है रोकती है ठीक है मतलब कि वो अभिकरिया नहीं कर पाता जल नहीं पाता ठीक है इस परत को हटाने के लिए magnesium ribbon को क्या करते है rate paper दोरा साफ किया जाता rate paper या फिर ragmar दोरा उसको साफ किया जाता ठीक है ताकि अंतर नहीत धात का उपयोग प्रतिक्रिया के लिए किया जा सके ठीक है मैंज जो magnesium है वो आसानी से oxygen के साथ क्रिया कर लेगा ठीक है जब किस के साथ rate paper के साथ उसको साफ कर देंगे तो oxygen के साथ वो आसानी से क्रिया कर लेगा ठीक है तो पहला ये question था अब देखते हैं दूसरा question दूसरा question क्या है दूसरा question कह रहा है निमली की तरासानी के अभिक्रियाओं के लिए संतुली समी कर लिखिए ठीक है निमली की तरासानी के लिए संतुली समी कर लिखिए पहला देखें क्या है hydrogen plus chlorine क्या बन रहा है hydrogen chloride ठीक है रासानी समी कर लिखना है दूसरा है barium chloride plus क्या है aluminum sulfate क्या बन रहा है barium sulfate plus aluminum chloride तीसरा है, देखिए, Sodium है, plus Gel के साथ कर रहा, Sodium Hydroxide plus क्या बना रहा है? Hydrogen बन रहा है, तो पहला देखते हैं, पहला क्या दिया गया है, देखिए, Hydrogen plus Clorine है, ठीक है, यह question number 2 का है, तो पहला देखिए, क्या Hydrogen plus Clorine, तो यहाँ पर लिख देखिए, यह क्लोरीन के साथ है यह क्लोरीन है अब क्लिया करके देखिए क्या बना रही है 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 अब देखिए क्लोरीन है है दो धर यहां पर दो से गुड़ा कर देंगे तो हो जाएगा संबूली ते हो जाएगा। ठीक है यह समझ गए और देखे दूसरा क्या गह रहा थिर्ःयम क्लो राइड का शूत्र क्या होता भी वेए चेयल्टू प्रियम कलोराइड किसके साथ अभी प्रिया करता है नमौिंयम सलफेट नियमस म्ल्फेट ल्यांट एसो फॉर का क्या हो जाएगा होल थ्राइज देखिए स्लफेट ॐल्मोनियम की जो सही हो जाकता है हाँ बता रहें देखिए अलमुनियम की प्लस 3 होती है स्लफेट पर माइनस ट्व का हावेस होता तो क्रेस्ट कराश हरके बनाएंगे तो यही बन जाएगा AL2SO4 का whole thrice तो देखें यही बन रहा ठीक है यहाँ बेरियम क्लोराइड प्लस अलमुनियम सल्फेड क्या बन रहा है बेरियम सल्फेड क्या बन जाएगा यहाँ पे बेरियम सल्फेड BASO4 इसमें दो दो रहता है मतलब की कड़ जाएगा इसमें का प्लस और क्या बन रहा है अलमुनियम क्लोराइड अलमुनियम क्लोराइड ALCL 3 बन रहा है यह देखें बन रहा है अब देखें क्या बताना है कि यह संतुलित है कि नहीं संतुलित है अब ये भी तो देखना मतलब बेरियम एक है यहाँ पर एक है संदुलित है दो क्लोरीन है लेकिन यहाँ पर किती है तीन क्लोरीन है मतलब अगर यहाँ पर मैं तीन से गुड़ा कर दू तीन दूना छे क्लोरीन हो गया और यहाँ पर दो से कर दू हाँ यहां से पे 2 से कर दूँ तो क्लोरी तो संतुलित हो जाएगी ठीक है बेरियम देखे यहां पे कितना है बेरियम यहां पर अब तीन हो गया और यहां पर भी क्या कर दिया जाए तीन से गुड़ा कर दिया जाए तो यह क्या हो जाएगा ठीक है और अलमुनियम अब देख लीजे अलमुनियम यहां पर दो है ठीक है इधर भी दो है सल्फेट यहां पर तीन है सल्फेट यहां पर ती एस टू के साथ यह जल के साथ कर रहा है क्या बन रहा है सोडियम हाइड्राकसाइड बना रहा है एन ए ओस बना रहा है प्लस क्या बना रहा है एस टू हाइड्रोजन गैस बन रही है ठीक है अब देखते हैं कि यह संतुलीत है कि नहीं संतुलीत है देखे हैं हाइड्रोजन कि दो चार हो गया, दो से यहाँ पे भी कर दिया, तो यहाँ पे चार हाइडोजन हो गया, हाइडोजन संतुलित हो गई, अक्सीजन देखे, दो अक्सीजन, यहाँ पे भी दो अक्सीजन है, यह भी संतुलित है, सोनियम यहाँ पे दो है, यहाँ पे दो से गुड़ा कर देंगे ये भी क्या हो जाएगा संतुलीत हो जाएगा तो ये क्या था रासानिक प्विखियाओं के लिए संतुलीत ये समीकरड़ थे ठीक है तो इसको क्या कर लेजेगा ये नोट कल लीजिए, ठीक है, यह हो गया, चलिए देखते हैं, अब अगला कोश्चन, अगला देखिए कोश्चन देखिए यही दिया गया, निमली कि तब यहों के लिए, उनकी अवस्था के लिए संकेतों के साथ, संतुलित रासानिक समीकरड लिखिए, अगला देखिए कोश बेरियम क्लोराइड जल में क्या कह रहा है बेरियम क्लोराइड तथा सोडियम सलफेड के विलेयन अभिक्रिया करके सोडियम क्लोराइड का विलेयन तथा बेरियम सलफेड का आउचेड बनाते हैं दूसरा कह रहा है सोडियम हाइडराकसाइड का का एंदा नीजिपूरी करेंते मीता बाथ्ट देखे दोनों डी गई है इनको क्या करना इनके संह्प के रूप के साथ संतुलित करना है ठीक question number यह तीसरा देखिए यही दिया गया था पहले दिया गया है question नमर्ट तीसरे का पहला पुँंटर देखते हैं ऐसी पहलत पहला में देखिए काई रहा है जल में Barium Chloride तथा sodium salvation के method क्या बे vacun क्लो Sultr हो जाएगा BACL2 जले में है तो जली विल्यइन AQ लिखेंगे तो जली विल्यइन हो गया प्लस क्या है कह रहा है कि जले में सोडिय म सिल फेकल्फेट अने ये सोडियम सुल् photography ये भी जली यह विलियन है, अब क्रिया करके देखे क्या कर रहे है, sodium chloride का विलियन था भा, barium sulphate का आउच्छेप बनाते हैं, barium sulphate का क्या बन रहा, यह baso4, आउच्छेप बन रहा, इसको solid form में लिख सकते हैं, S से लिख सकते हैं, या फिर आप आप ऐसे नीचे भी बहुत अब है यह करना है बहुदिए प्लसर tentang इत्छे में क्यों पर पहले दो से गुला करण धीजे दो क्लोरीन इधर है, दो क्लोरीन इधर है, ठीक है अब देखे, Na2 — यहां पे 25 है SO4 यहां पे किता है judgments 1 है यहां पे 1 है तो यह क्या हो गया, यह संतुरित हो गया मoldsलब कि यह virus is का संकेत बताना थे यह कौन सी अवस्था में है ठीक है, तीसरे का अब दूसरा वाला देखे इसी का, दूसरा देखे क्या, sodium क्या है, sodium hydroxide, लिखेंगे sodium hydroxide का, विलेन किसमे है, जल में, न, अ, ओ, ये क्या हो जाएगा, जल में, एक्यू, एक्यू लिख देंगे, जली विलेन, मतलब कि इसको जल में घोला गया है, प्लस देखे क्या, hydrochloric, अमले, के विलेन में, ठीक है, hydrochloric, अमले, किस से क्या कर रहा है, अभिक्रिया कर रहा है, hydrochloric, अमले क्या है, HCl, ये भी क्या है, जली विलेन है, इसके साथ अभिक्रिया करके, क्या बना रहा है, sodium chloride का विलेन, तथा जल बनाता है, sodium chloride का विलेन, NaCl, अभिनारा यहां यहां संतुलीत है इधर भी एक है हाइडोजन यहां पर दो है यहां पर क्लोरीन है यहां पर भी एक है तो यह क्या यह संतुलीत है यह क्या थी संतुलित थी तो यह क्या हो जाएगा इसका संतुलित रासायनिक समीकरण हो जाएगा अब चलिए देखते हैं अगला कोस्टन पेज नमबर कहा पर देखेंगे 11 पे पेज नमबर कौन से यह तो पेज नमबर 6 के कोस्टन थे ठीक है देखें NCRT का हर एक कोस्टन ही हर एक जितने भी कोस्टन है यह सब क्या है यह बहुत इंपोर्टेंट है NCRT का इसको जरूर से पल लेजएगा जितने भी कोस्टन से NCRT के देखे पेज नमबर क्या है 11 पे पहला प्रसंद दिया गया है कौँसा पेज नमबर क्या है 11 पे पेज नमबर 11 पे है ठीक है पेज नमबर 11 पे दिया गया है किसी पदार्थ है यक्स के विलेन का उपयोग सफेदी करने के लिए होता है ठीक है? पदार्थ X का नामत्था इसका सूत्र लिखिए ठीक है? ऊपर पहले में लिखे पदार्थ Yaks की जल के साथ अविकरिया लिखिए मतलब कि देखिए किसी पदार्थ Yaks के विलेजने काउपियो किसके लिए लिखिया होता है? सफेडी के लिए सब्फेदी के लिए देखिए किस क्या होता है मतलब कि जो क्या होता है कैल्सियम आक्साइड होता है क्या होता है कैल्सियम स्वारी हाँ कैल्सियम आक्साइड होता ठीक है देखिए पहला कहला है पदार्थ एक्स का नाम तुझा इसका सूत्र लिखे देखे जो calcium oxide होता है इसली का उपियोग होता है कि क्या करने के लिए सबसेधी करने के लिए ठीक है तो इसमें पहला देखे क्या लिख लेंगे दूस्ट ये पहला प्रफ पहला वला हो जाएगा पदार्थ यक्स का क्या है यक्स से एक्स क्या है calcium oxide है calcium oxide calcium oxide है इसका सूत्र क्या हो जाएगा CAO है ठीक है अब देखे calcium क्या है calcium oxide को देखे क्या कहा जाता है बिना बुझा हुआ चूना कहा जाता है अब इसी पदार्थ देखे कह रहा है कि जल के साथ अविक्रिया कराने के लिए दूसरे में यही कहरा कि जो calcium है आक्साइड है calcium oxide को क्या कहा जाता है बिना बुझा हुआ चुना बिना बुझा हुआ हुआ बिना बुझा हुआ चुनो को जब करना है H2O के साथ है अभिक्रिया कराएंगे तो क्या बन जाएगा calcium hydroxide بن जाएगा C, A, O, H का whole twice है बुझा हुआ चूना इसको कहते हैं बुझा हुआ चूना ये बनता बुझा हुआ चूना बन जाएगा इसका क्या नाम है calcium hydroxide ठीक है तो ये question हो गया ठीक है तो X का क्या नाम हो जाएगा calcium oxide है और जब ये जल के साथ अब भिख्या कर रहा है क्या बनाएगा हाईड्राकसाईड बनाएगा ठीक है अब देखते हैं अगला कोश्चन दूसरा वाला दूसरा वाला देखे कोश्चन क्या दिया गया है कि खिरिया कलाब एक दस्मलोष साथ में एक परकृनली में, एक अत्रित गैस की मात्रा दूसरे से दोगनी है, ठीक है, उस गैस का नाम बताए, ठीक है? यहाप दिया गया है, कह रहा है कि क्रिया कलाप क्ल साथ में, क्रिया कलाप देखना पर देखे, आप लोग Laz troubled गो साथ दिया गया है, ठीक है? उसमें देखे, यही यही देखे बनाया गया है ठीक है मतलब की क्या हो रहा है यहां पे जल का क्या हो रहा है जल का विद्धूत अपर घटन हो रहा है ठीक है जल का विद्धूत अपर घटन हो रहा है तो देखे जल के विद्धूत अपर घटन के दोरान क्या होता है जल के विद्धूत अपर अलग हो जाती है ठीक है जब जल का विद्दू जब घटन होता है तो इसके दवरान क्या हो जाता है मतलब जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या हो जाती है अलग हो जाती है देखे पानी इसलिए एक परक्नली में, 150-5, क्या हाइडोज़न की मात्रा दूसरे में raised की मात्रा का दो गुणा है मतलब की 2गुणा कौन सा हो जाएगा मतलब की 2 ऐस वहाज़न है मतलब 2 हाइडोजन और 1 ऑकसीजन है ठीके तो यहां पर दिखी यही कहा रहा है आब काया विद्धूत् है विधूत quick अपर घटन है खो जायगी आपए आपकी हाइआ। उसके बन रहा है फिर घातना होसे आपके हाइस्टी अपर हो जाएगी ना तो तो क्या कह सकते हैं परक्नली में 30 गैस हाइडरोजन की मात्रा डूसरे में एक अत्रित गैस की मात्रा का दो गुना है। ठीक है तो यह इसका सल्यूचन हो जायेगा। ठीक है समझ गये हैं। इसलिए ठीक है अब देखते है कौन सा है पेज नंबर ये देखिए फिलेज नंबर फिपटीन ये 11 पे हो गया ठीक है 11 के बाद पीउन आते है 15 पे पम के पमर देखें ॥ फिप्टीन पे दिया गया फिलेगर दिया गया है जब लोहे की कील को कापर सल्फेट के विलेन में डुबाया जाता है तो विलेन का रंगे क्यों बदलता है पेज नंबर कौन सा है 15 है पेज नंबर 15 है ठीक है कहरा है कोशन है जब लोहे की कील को कापर सल्फेट के विलेन में डुबाया जाता है तो विलेन का रं क्यों वुल्यांगे क्यों बदलता है क्यों कि विखझ मेरी हैं क्यों गुंदा सब क्या है पर एक केड़ हैं उसका स्रेशन क्या लिख रेगे जब देखे, जब एक copper sulfate willinglyan में लोहे की की डुबोई जाती है, तो लोहा लोहा क्या होता है copper की तुला में? अधिक्रिया seal होता है, लोहा क्या करेगा लोहा copper sulfate willinglyan से copper को विस्थापित कर देता ह। और लोहे का sulfate बनाता है, ठीक है जो की रंग में हरा होता इसलिए विलियन का रंग बदल जाता है ठीक है मेन देखे अभी करिया यही होती है मेन अभी करिया यह लिख लेंगे ठीक है क्या हो जाएगा C-U-S-O-4 ठीक है प्लस क्या F-E यह देखे कापन सेलफट कैसा रहेगा नीला रंग का नीला रंग का रहेगा ठीक है यह लोहा है ठीक है तो यह क्या बनाएगा यह आईरन सेलफट बना लेगा ठीक है यह क्या हो जाएगा F-E-S-O-4 बनाएगा प्लस C-U क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा यह क्या हो जाएगा हरा रंग का हो जाएगा ठीक है यह समझ गए चलिए ठीक है अब देखते हैं अगला वाला कोस्टन देखे दिया गया है क्रिया करलाप 1.10 से भिन दो विस्थापन अभिक्रिया का एक उदार दीजिए मनलब क्रिया करलाप 1.10 से भिन दो विस्थापन अभिक्रिया का एक उदार दीजिए तो देखिए क्या दिया गया है तो एक देदेंगे कोई भी क्या देदेंगे जब सोडियम कार्बोनेट को कैल्सियम क्लोराइड के साथ अभिक्रिया करके कैल्सियम कार्बोनेट और सोडियम क्लोराइड बनाता है इस अभिक्रिया में सोडियम कार्बोनेट और कैल्सियम क्लो तो क्लोराइड आयनों का आदान पदान करके नए योगिक बनाती इसलिए यह एक दो विस्थापन अभिक्रिया है मलब कि जो क्रिया कलाप एक दस में दो दस में दिया गया दो विस्थापन उसका क्या करना है यह के उदारण बताना तो यही बता देंगे सोडियम कारवोनेट और कैसियम क्लोराइड की अभिक्रिया दुसरा वाला क्या देंगे दूसरा वाला देखे यह आपने उदारण दिया सल्यूशन में यह क्या दे दिए आप coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-coda-c कीजिए इसको देखे मिटा दे रहे हैं पहला देखे अभुक्रिया फोर एने प्लस ओ टू है उपचयन को देखे क्या कहते हैं समझ रहे हैं उपचयन को ही क्या कहा जाता है आकसी करड कहा जाता है तो देखे दिया गया फोर एने प्लस ओ टू क्या बन रहा है यहां पे टू मोल साफ एने टू ओ यहां पह बता रहा है तो देखे किसी पदार्थ में आक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है आक्सी करण कहलाता है मतलब कि ये इसमें देखे सोडियम का क्या हो रहा है उपचयन हो रहा है इस पदार्थ में आक्सीजन जुड़ रही है तो इसलिए आप क्या कहेंगे पहले वाले का उत्तर यही होगा sodium का उपचयन हो रहा है किसी पदार्थ में oxygen जूरती है तो उसका आक्सिकरण अब उसका आक्सिकरण कोई क्या कहते है उपचयन भी कहा जाता है उपचयन कहा जाता है ठीक है और दूसरा देखे क्या है और देखे अच्छा हाँ और देखे oxygen क्या होती है अपचयत होती है और oxygen क्या हो रही है यहां पर अपचयत हो रही है ठीक है तो दूसरा देखे क्या कह रहा है क्या हो रहा है कि यहां पर देखे क्या लिख सकते हैं यहां पर जो सोडियम है कि सोडियम का क्या हो रहा है यहां पर कह सकते हैं कि सोडियम का उपचयन हो रहा है उपचयन हो रहा है और oxygen का जो ही यहां पर हो रहा है यह अपचयत हो रही है ठीक है है दूर्टा देखे क्या हैं क्या है क्या है क्या सिजी क्या वह क्या प्लस्क क्या बनेगा अदिके यह दい a थीवाने मैं लॉसरे वाले में क्या है कंमित कॉपर स्फ़ीजन का निकल ना अगर डेखे किसी tel तो इसे क्या हो रही है ऑक्सीजन निकल रही है ठीक है तो यह क्या कहला है दूसरे वाले में कापर अक्साइड क्या हो रहा है कापर में अपचाइट हो जा रहा है यह क्या हो रहा है अपचाइट हो रहा है ठीक है और आहीं तुन से लिखने हैं तो इसका हिए किया हो रहा है उपे संद्रेंगोस को अब दीजिगे तो यह इसे को इसी यह नोग है कि तो यहний एक दीजेगा अ million content हम थीक है आप देखते है अब देखते मेश पर आजाते ठीक है यह एतने मेश न थे अब इसके बाद देखे अब आ गहे हम exercise मेश्य प्र USE में पहला पॉर्स देखिए इसको मिटा दे रहे हैं पहले से देखते हैं प्रेस्ट ने क्या है फर्स्ट है कोश्टन नमबर क्या है पहला है देखे पहले वाले हम देखे कह रहा है कि नीचे दीगे यह अभी क्रियाओं के संब्लाद में कौन सा कथन असत्त है देखे दिया गया अभी क्रिया दिया गया है टू पीवी ओ प्लस सी है क्या बन रहा है यहां पे सी ओ टू बन रहा है तो मैं यहां पर बना रहा हूं यह देखे क्या है टू पी बी टू पी बी ओ है प्लस क्या है कारबन है यह क्या बन जा रहा है तू पी बन रहा है प्लस क्या बन रहा है यहां पे सी ओ टू बन रहा है देखे यही पोच रहा है कि इसमें कौन सा कथन सत्य है पहला देखे क्या कह रहा है सीसा का अब सीसा अपचाइथ हो रहा है दूसरा क्या है carbon dioxide उपचाइथ हो रहा है तो इसमें option दिया गया पहला देखिए कह रहा है कि यहders सिखे से उप्रजैन क्या हो रही है और उप्र चैन हो रहा है तो इसका क्या रहा है तो इसका क्या हो fulfillment तो आप देखे क्या हो जाएगा ये इसका देखे आक्सी करण हो रहा है आक्सी करण हो रहा है और इसका क्या हो रहा है आपचायन हो रहा है आपचायन हो रहा है आक्सी करण को क्या कहते हैं उपचायन भी कहते हैं तो देखे यही पहला वाला देखे सीसा का अपचायन हो रहा ठीक है PBO का अप्चेन हो रहा और कार्बन का देखी क्या हो रहा है कार्बन डायोकसाइड हो रही है कार्बन डायोकसाइड हो रही है कार्बन डायोकसाइड हो रही है तो पहला वाला सही हो जाएगा A, M, B क्या हो जाएगा सही उत्तर रहेगा इसका ठीक है दूसरा भी देखे एक नमबर का दिया गया है दूसरा भी देखे दिया गया FE 2O3 प्लस क्या है 2AL क्या बन रहा AL 2O3 प्लस क्या है 2FE मतलब कि यह भी देखें दूसरा वाला भी कौन साब दिया का उदारण कह रहा है कि दूसरा वाला प्रेस्ट में क्या है यह दूसरा कर लिजेगा ठीक है दूसरा वाला प्रेस्ट में यह क्या कह रहा है question number क्या है ये 2 है ठीक है प्रेस 2 में ये कह रहा है कि FE2 FE2O3 प्लस क्या है 2 moles AL ये क्या हो जा रहा है AL2O3 AL2O3 प्लस है 2 moles of FE तो यहां पर देखे option में दिया गया है पहला सही ओजन अभिक्रिया दूसरा दो विस्थापन तीसरा वियोजन और चौथा क्या है विस्थापन अभिक्रिया तो इसमें देखे सही कौन सा होगा मलग के aluminium क्या है ये इससे जादा reactive है तो इसको क्या कर दे रही है displace कर दे रही है तो ये कौन सी हो जाएगी विस्थापन अभिक्रिया है विस्थापन अविक्रिया है, ठीक है कौन सा उत्तर हो जाएगा सही विस्थापन अविक्रिया का ये सही कर लेंगे, ठीक है? चलिए ठीक है, अब देखे प्रेशन तीन, ठीक है? देखे प्राशने 3 देखे क्या कह रहा है कि लव है चूर पर तवं हइड्रो-क्लोरिका बनती है ठीक है और देखिए ती वल्य कह रहा है कि आयरन लंड इवं जल बनता है कि ला है चूद पर तनुं हईड्रोक्लोरी के अमले क्या कर रहे हैं तनुं हईड्रोक्लोरी के सामले डालते हैं तो कि इसमें देखी क्या बनेगा जब लोहे पर FE PLUS HCL FE को क्या कर दे रहे हैं HCL से जब क्रिया कराते हैं ठीक है मलब कि यह देखे यह वाला है FE PLUS क्या है तनु HCL है तो क्या बन जाएगा FE CL2 PLUS क्या बन जाएगा FE CL2 PLUS है H2 hydrogen gas यही बनेगी न हाइडोजन क्यों गैस आइरन क्लोराइड बनती है क्या यही होगा ठीक है ना समझ रहे हैं यहां पर देखें संतुलित नहीं कि आपने यह संतुलित कर लिए ठीक है तो उत्तर कौन सा हो जाएगा पहला वाला हो जाएगा हाइडोजन गैस यहां आइरन क्या हो जाएगा क्लोराइड बनाता है ठीक है अब देखें कोस्टन नबर फोर यह देखें बहुत इंपॉर्टन कोस्टन कहरें संतुलित रासानिक समीकरड क्या है ठीक है रासानिक समीकरड को संतुलित करना क्यों आवस्यक है क्यों सा कोस्टन है कोस्टन नंबर यह थीसरा था कोस्टन नंबर यह चोथा देख रहे हैं अगला वाला कोस्टन है इसको डाली जिए ठीक है चोथा वाला देखी क्या हो जा परमाडू बराबर संख्या में होते हैं संतुलित रासानिक समी करड कहलाता है वहलब कि दोनों पच्च में इस साइड लेप्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों पच्चों में जो तत्तो होते हैं उनकी, तत्तो के परमाड़ूों की संख्या क्या होती, बरावर होती, उसी को करते हैं, संथूलित राशानिक समिकरर, अब देखें इसको संथूलित करना क्यों जरूर ही होता है, अपनी पर दरभबैमान संरिच्छषड के नियम ठीक है, इसी के अनुसार ठीक है इसको नहीं डा नहीं डाश लिखेंगे द्रभिमान सन रच्छड के नीअम के अनुसार द्रभिमान को ना तो बनाया जा सकता है और ना ही नस्ट किया जा सकता है इसलिए एक राशायनिक अवक्रिया में Fair Revelation को कुल द्रभिमान उत्पादों के कुल द्रब्यमान के बराबर होना चाहिए अर्थात प्रतेक्तत्य के परमाड़ों की कुल संख्या दोनों तरह से बराबर होनी चाहिए इसलिए एक राशानिक समीकरण को संतुलित करना आवस्यक है ठीक है तो ये लिख लेंगे ठीक है हो जाएगा ये ये हो गया ना कोर्शन नमर फॉर ये हो गया ठीक है राशानिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवस्यक है अब देखते हैं अगला कोर्शन ठीक है अगला कोर्शन देखे कोर्शन नमर फाइफ है कोर्शन नमर फाइफ में देखी यही कह रहा है कि नीमने कतनों को राशानिक समी करणों के रूप में परिवर्टी पिकर उन्हें संदुलिक कीजिए ठीक है पहला दिखे क्या है नाइट्रोजन क्लोराइज परी नाइट्रोजन हाइडोजन गैस के से संयोग करके अमोनिया बनाती है पहला है नाइट्रोजन क्या है nitrogen hydrogen gas से σंयोग करके ammonia बनाता है तो इसका पहले का solution क्या हो जाएगा nitrogen लिख लिए हमने किसके साथ कर रहा है संयोग hydrogen के साथ संयोग करके क्या बना रही है ammonia बना रही ची बना रही है NH3 बना रही है तो यह इससंतुलित करना देखे क्या है hydrogen sulfide gas है क्या है B वाला दूसरा वाला दिखी क्या है hydrogen sulfide gas इसको सूथ लिखेंगे H2S है hydrogen sulfide gas है वायु में दहन होने पर वायु में दहन होने पर जल एवं sulfur dioxide बनाता है जल एवं क्या बगरता sulfur dioxide बना रहा ठीक है दूसरा वाला यह है तो देखें यहां पे शण्दुलित है यहां पर 2 hydrogen है दो यहां पर 2,1 ,3 रहे ठीक按 तो यहां पर क्या करतूय , यहां wiped oxygen 4 होजाई दो 2 से गुट कर देंगे तो oxygen 4 होगए यहां में कितना है कि यहां wanna कितनी है 1 मिनट अब देखें, यहाँ पर क्या कर दीए, दो से हमने कर दीए, तो hydrogen पहले से कर लीजे, देखें, क्या हो गया, यहाँ पर चार hydrogen हो गया, यहाँ पर कर दीजे, यह भी क्या हो गया, चार hydrogen हो गया, sulfur देखें, यहाँ पर कितना हो गया, दो हो गया, यहाँ भी दो से कर दीजे, इत व्हेट तीसरा कोश्टन है अलमुनियम सल्फेट इसका सूत्र लिख लेंगे क्या है अलमुनियम सल्फेट का EL2SO4 का Honn'thrist Elmium Sulphate के साथ है अभिक्रिया कर बेरियम क्लोराइड किसके साथ है अभिक्रिया कर बेरियम सल्फेड बनाता है ऐलमोनियम क्लोराइड एल क्या है सियल 3 प्लस क्या बना रहा है बी ए एस ओ फोर का आउच से बनाएगा इसको सॉलेड में लिखते हैं और यह एक वस्था रहेगा यह क्या कर लेंगी आप लोग कर लेंगी अच्छे अवस्था भी लिखनी थी इह देखे गास में हो जाएगा अब SO2 यह क्वेस में बनेगा और यह क्या वनेगा यह dedim रहा है अब देखें सॉल है यहां पर नहीं है तो अगर मैं है यहाँपे क्या कर दू इसको देखिए Q1 लगा लिज़े का ठीक है यहाँपे ओप नि है यहां पे यहां पर cimizi चुन कर दीज़ें हैं यहां पर टीज़ा कर दीजें यहां पर th्री áreas यहां रागा संतुली सोगा क्लोराम ऐल्मॉनियम और दो है संतुली से बेरियम यहां पर कितना है तीन है यहां पर एक है तो यहां पर तीन से कर देंगे सेलफेट यहां पर तीन हो जाएगा तो यह संतुली समीकरड हो जाएगा ठीक है अब दिखते हैं लास्ट वाला चाहुथा वाला चाहुथा वाला देखिए क्या कहा रहा है कि पोटैसियम धा तू जल आवस्था लिख देंगे एस से किसके साथ कर रही है जल के साथ करके क्या है लिक्विड है क्या बना रहा है कि पोटैसियम हाइड्राकसाइड और हाइड्रोजन गैस को एस बना रहा प्लस क्या बना रही है यह हाइड्रोजन गैस बना रहा है तो यह इसका आवस्था लिख ल गया ठीक है तो देखे कितना हो गया दो दो चार हो गया यहां पे भी तो हमने दो से कर दिया चार हो गया और आप सीजन देखे कितना हो गया दो इधर है दो इधर है पोड़ा एधर एक है इधर दो है ठीक है दो दो कर दीगे तो यह क्या हो गया यह संतुलित समीकरड हो गया ठीक है तो यही देखे आपको क्या करने थे संतुलित समीकरण करना था तो देखे यह हो जाएगा ना मालब कि यह लिखा गया था तो इसको आप लोग यह कर लीजी ठीक है यही क्या होगा इसका संतुलित समीकरण होगा ठीक है आप चलिए देखे प्रेस ने नंबर 6 प्रेस नंबर 6 देखे कहा रहा है कि निम ने राशायनिक समीकरण को संतुलित कीजिए अगला वाला कोश्चन है निम ने राशायनिक समीकरण को क्या करना है संतुलित करना है देखे क्या दिया गया पहला देखे दिया गया एवाला HNO3 प्लस क्या है CA2 संतुलित करना है एवाला देखते हैं क्या दिया गया है % सड्री है HNO3 A plus क्या क्या रहा है CAOS2 कैलसियम हाई डॉकशीड क्या रहा है यहां पर सचोंने करड़ें पो है कि शोची सब्सक्राइक कि आस है पलेस 20-чडिया गया इसको ,क्रणी szy करना का देखिक है कैसे संतुली कर देखिए सब्सक्राइब इसको देखें संसुलित करिये यहां पर है है नाइटरिक हमले है एच एन ओ है एच एन ओ थ्री है ना अब हिए एच एन ओ थ्री यह प्लस ही एओ एज टू है क्या बन रहा है CNO3 CNO3 का kia hold to our house है Plus S2O बन रहा ठीक आप देखे Hydrogen देखे इधर 1 है यहाँपे कितना है 2 यहाँपे 3 Hydrogen हो गए ठीक है 3 यहाँपे हो गए और यहाँपे कितनी है केवल 2 है ठीक है तो यहाँपे हम क्या कर दें यहाँपे हम अगर 2 से कर दें हुरा करने तो यह संतुलित हो जांगा है changet olsun हो गया यॉवले म नेशिए दो कि कि 2 en3 है यहां पर 23 हो यह भी संदुलित हो गया ठीक है करें कि अब देखते हैं यहां पर यहां पर औक यहां पर ऑक्सिजन ज़्म लुग है यहां पर ऑक्सिजन देखें थी थी इतर देखते क्या इन तो पांच यह इस संसूरथ प्लस कर इस्ट Dutch बढन रहा निए इन्ट में इसको बताना है नामपर ethagen प्रम ईधर स्थोमर साइडा की अच्छा साइडर यहां पे एक है किफोर दो जा रहा की एम क्या करने यहां नृषले करतें दो सोरी हम हों यहां पे गुड़ा मैं लुगिंन hype हो गया संतुलीथ हो गया अब देखते है और पर देखते हैं ऑकसीजन देख में यहां पर ketah 426 426 मतलड कि यह भी क्या हो जाएगी है संतुली ते संतुली ते रासायनिक समीकरण है आप ठीक है अब सी बहुत देखते हैं सी बहुत दिया गया है एंसल प्लस एजी त्री एन्ट्री एए फी एल प्लस क्या है एजी एणव थ्री बनाएगा अब इसको देखिए यह संतुलित है कि नहीं संतुलित है एधर भी एक है CL कितना है एक है यहाँ पे क्या है एक है AG एक है यहाँ पे एक है NO3 समू एक है यह भी एक है तो यह सब क्या है यह संतुलित हैं ठीक है यह पहले से ही संतुलित है इस तो संतुलित करने जरूरत नहीं यह ठीक है अब D बला देखी क्या दिया है डीवलकोशन है, BACL2 है, क्या है, BACL2 प्लस क्या है, H2SO4, H2SO4 देखें, क्या बनाएगा यह, BASO4 प्लस है, HACL, अब देखें, यह संतुलित है, की नहीं संतुलित है, देखें, BACL2 क्लोरिन 2 है, उड़ इधर 1 है, यहाँ पे 2 से कर दीजिए, हाइडोजन 2 है, 2 इधर भी सही है, SO4 है, SO4 है, तो यह भी क्या हो गया, यह संतुलित हो गया है, ठीक है, यह क्या है, यह संतुलित रासायनिक समी करते, इसको क्या कर लिए आप लोग, संतुलित कर ल संतुलित रासायनिक समी करड़ लिखे, ठीक है, अभी क्रिया दिया गया है, उसके लिए क्या लिखना है, तो इसको मिज़वा दे रही है, ठीक है, कोस्टिय नमबर 7 लिखे, देखिए पहला वाला क्या दिये गया है पहला दिये गया है कैल्सियम हाइट कैल्सियम हाइड्राकसाइड है ठीक है पहला क्या है कैल्सियम हाइड्राकसाइड है प्लस कार्बन डायोकसाइड है क्या बन रहा है कैल्सियम कार्बोनेड बन रहा प्लस जल बन रहा है तो पहली कहीं कित कि थे यां से कि के साथ कर रहे हैं किसके साथ परन ड AO यह क्या यहां पर देखे दिया गया कैल्सियम कार्बोनेट और जल बन रहा है कि विए सी ओ थ्री कैल्सियम कार्बोनेट बनेगा प्लैस क्या बनेगा ऐसे टू ओ बनेगा अवस्था लिख देंगे लिक्टूरे बनेगा तो पहले का यह वह जाएगा आप देखते हैं यह संतुली समी करड़ है की नहीं है ठीक है देखे कैल्सियम एक है यहां पर एक है हाइडोजन देखें यहां पर दो है यहां पर दो है देखें यहां पर दो यह दो चार है यहां पर क्या है यहां पर तीन एक चार यह भी संतुलित है कारवन देखें यहां पर भी एक है तो यह क्या है संतु S है, प्लस Silver Nitrate AG, NO3, Zinc Plus का है, Silver Nitrate है, सूत्र देखे, लिख देंगे इस तोरी, अवस्था एक पॉस जली इविलियन है, ठीक है, देखे, क्या बन रहा है, Zinc Nitrate प्लस Silver, क्या हो, Zinc Nitrate, Z, NO3 का Whole Twice, प्लस क्या बनेगा, AG, ठीक है, Z, NO3 का, देखे, Whole Twice, एक क्यों है, यह जली इविलियन है, प्लस AG, क्या है, यह सॉलिड है, यह बन जाएगा, अब चलिए, देखे, संदुलित है की नहीं संदुलित है, ठीक है, देखे, यहाँ पे, NO3, NO3 यहाँ यहाँ पर दो बार, यहाँ पर एक बार है, यहाँ पर दो से गुड़ा कर देंगे, यहाँ पर देखे, कितना है, AG, यहाँ पर दो है, यहाँ पर क्या है, एक क्या बार है, तो यहाँ पर क्या कर देंगे, तो यह दोनों क्या हो जाएगा, यह दोनों संदुलित हो ज है που लिकिेंगे ऑवस्था के आवस्था देंगे स्वालीड है末 दीकर कापर अबनेगा यहां पर 3 this नहीं पर केंगे और इसमें इसमें । क्लोरीन संदूलित हो गया लेकिन copper यहां पे 3 है यहां पे क्या हो गया एक था तो 3 से कर दिए देखें अलमुनिय में यहां पे 2 है और यहां पे 1 है तो यहां पे 2 से कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा सब संतुलित हो जाएगा last देखिए है डी वाला है कहरा कि barium chloride barium chloride का सूत्र होगा BACL2 यह क्या है बेरियम chloride है प्लस क्या है potassium sulfate प्लस क्या है K2SO4 potassium sulfate है ते क्रिया करा रहे हैं तो क्या बन रहा है barium sulfate plus potassium chloride barium sulfate BASO4 plus क्या बन रहा potassium chloride KCl ठीक है देखिए BACl2 K2SO4 क्या बन है BA SO4 plus KYCL देखिए BA यहाँ पे एक है यहाँ पे भी एक है SO4 यहाँ पे एक है यहाँ बी एक है एक संभू है देखिए chlorine किती है यहां पे दो है लेकिन यह पे एक से गुड़ा कर दीजिए कि बस थीक है दो यहाँ के जाएगा है अपे बिदू हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा इसका संतूलित रासायनि के समीय करण इंस अभी का क्या होजाएगा हुच क souvent है अब देखते हैं पर्स ने त्यक्या कि दीगा selv प्रेश्प ने अविक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समी करड लिखिये निमने अविक्रियाओं के लिए क्या लिखना है संतुलित रासायनिक समी करड लिखना है ठीक है लिखिये तथा एवं प्रत्यक अविक्रिया का प्रकार बता ये मतलब कि कौन सी प्रकार की अविक्रिया है ठी अपन अविक्रिया है या कौन सी अविक्रिया का उधारण दिया गया है यह भी बताना है कि ठीक है कि अब देखे पहला वाला देखे दिया गया है प्रस नंबर आठ है पहला वाला देखे दिया गया 20 रो माईड यह के पहला वाली देखें यह पोटैसियम ग्रो माइड खीक है इसको क्या लिकेंगे के बीर माईड है कि प्लस क्या है बेरियम आयोक्रारीड अवस्ता लिखेंगे एक प्लस एक या बेरियम आयोकर फीतिक रिक को साक्ष attends हम अवस्ता ग्राल विख देंगे बन रहा है ठीक है अवस्ता इसको लिख देंगे AQ जली विलेन है प्लस क्या बन रहा है बेरियम ब्रोमाइड बी ए बी आर टू स्वालिट बन रहा है अब देखें संदुलित कर दीजे ब्रोमिन यहाँ पे दो है दो से यहाँ पे गुड़ा कर देंगे ठीक है यहाँ पे प्लस के साथ क्या जोड़ा आयोडीन है और यह बेरियम के साथ ब्रोमिन जोड़ जा रहा है मतलब कि यह दोनों को क्या हो रहा है दोनों का विस्थापन हो रहा है मतलब कि इसका इसके साथ है और इसका इसके साथ विस्थापन हो रहा है तो इसलिए इसको क्या लिख यह है दो विस्थापन अभिक्रिया है क्या लिख देंगे यह कौन से अभिक्रिया है दो विस्थापन दो विस्थापन मदल्लब कि इसमें दोनों का क्या हो जा रहा है आएनों का यह क्या कर रहे है आएनों आपसे परस पर बदल रहे हैं ठीक है दो विस्थापन का उदार है दूसरे देखिए क्या कह रहा है कि जिंक कार्बोनेट है है कि सूतर है यहाननि थी तुट रहा है यह क्या कर रहा है बहुत ह मदल्लब की एक पाटार देखे क्या ऑर वह सीवल देखे कि हरा कि हाईड्रोजन प्लस क्लोरीन हाई रोजन है प्लस क्या दिया गया है आज थीली यह हुआ है तो यह संद योजन है अविक्रिया है तूए और देखे चाएगा म SUPER-D गौवला देखे क्या हो जाएंगा क्या है मैगनीसियम प्लस हाइड्रो क्लोरी कम ले मैगनीसियम हो गया प्लस क्या है हाइड्रो क्लोरी कम ले ऐसे सीयल लिए है ठीक है यह क्या गैस है ठीक है तो देखे क्या बन रहा है मैगनीसियम क्लोराइड प्लस क्या बन रहा है हाइड्रोजन बन रहा है यह मैगनीसियम क तो यह विस्थापन अभिक्रिया तो यह सब थी अभिक्रिया के प्रकार कोच्छन number 8 समझते है आप चलिए देखें क्या बतारेह मर नॉइन imid कोच्छन नमघन में क्या हो जाएगा कोच्छर नमघन देखिए क्या कह रहा है कि उस्मा उस्मा सोशी अभिक्रिया का क्या अर्थ है उदारड दीजिए उस्मा छेपी तथा उस्मा सोशी अभिक्रिया का क्या अर्थ है उदारड दीजिए देखे उस्मा छेपी में क्या होता है उस्मा छेपी में जो उस्मा होती है उस्मा का उत्सरजन होता है ठीक है और उस्मा सोसी में उस्मा ली जाती है ठीक है तो इसको देखे परिवासित कर दीजिए मैं बता दे रहा हूं या अपर सल्यूशन मी दे रहा हूं ठीक है तो इसक भी उत्सरजित होती है मतलब कि उस्मा का उत्सरजन होता है ठीक है फिर से बतारे जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के साथ साथ उस्मा का उत्सरजन होता है उन्हें उस्मा छेपी अभिक्रियाओं कहते हैं ठीक है जैसे प्राकृतिक गैस का दाहन जैसे क्या है मेथें CS4 ह प्लस O2 इसका दहान करेंगे CO2 निकलेगा प्लस S2O निकलेगा प्लस हीट निकलेगा प्लस हीट होई क्या है उस्मा है इसी को कहेंगे उस्मा 6P अभिक्रिया ठीक है दूसरे क्या है उस्मा सोशी अभिक्रिया देखें उस्मा सोशी क्या होती है उस्मा सोशी में क्या होगा ज अभिकरियाओं में अभिकारक को तोड़ने के लिए उसमा प्रकास या विद्धू तूर्जा की आवस्य क्वश्यक्ता होती है vraag tutaj, उसमा सोची अभिकरिया हो जाएगी तो यह क्या थे question number आपके 9 थे उस्मा छेपी और उस्मा सोची तो यह हो गया चलिए अगला question देखते हैं हाँ देखें अगला question देखे है कि स्वाष्ण को उस्मा छेपी अभिक्रिया क्यों कहते है वार्डन कीजिए कोशिकाओं में ग्लुकोज ठीक है आक्सीजन के साथ क्रिया करता है और उर्जा परदान करता है तो इस विशेश दहन अभिक्रिया का नाम स्वाशन है ठीक है क्योंकि इस अभिक्रिया में उर्जा क्या होती है निकलती है अताय अभिक्रिया को उस्मा शेपी अभिक्रिया कहते है ठीक है स्वाशन अभिक्रिया क्या कहते है उस्मा शेपी में देखी यही रियक्षन है ठीक है जो रियक्षन दिया गया है क्या है ग्लुकोज है C6 S12gosics है प्लस क्या है आप oxygen के साथ कर रहा है तो क्या देगा ये carbon dioxide देगा प्लस जल देगा प्लस क्या देगा अर्जा देगा टीक है तो इसमें ऊर्जार ते रहा है तो इसलिए जो स्वासन की को उसमा ठीपी अभिक्रिया कहते हैं क्योंकि देखे कहा रहा कि वियोजन अभिक्रिया को सहियोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जाता है वियोजन अभिक्रिया को सहियोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जाता है इन अभिक्रिया के लिए समिकरर लिखिए तो समिकरर देखे लिख देंगे यह बहुत एजी है ठीक है तो देखे वियोजन अब क्रिया क्या होती है वह अब क्रिया होता है जिसमें एक अभिकारक के तूट कर दो या दो से अधी कुथपाद बनाते हैं जबकि संयोजन में क्या होता है कि अभिक्रिया करके बिल्कुल उसके विपरीत होते हैं मतलब कि दो या दो से अधी के अभी कारक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं तो इसलिए क्या होते हैं दोनों में विप्रित होते हैं जैसे A plus B sorry A B है ठीक है A B plus उर्जा देंगे तो ये टूट जाएगा A B बन जाएगा ठीक है जैसे A ही हो जाएगा A G C L 2 A G C L है तूर का प्रकास है A G और C L 2 में ये टूट जाएगा sorry origin में जैसे A है plus B है तो क्या बन जाएगा A B plus क्या देगा उर्जा बनेगा जैसे carbon plus O2 क्या बनेगा CO2 देगा plus उर्जा बनेगा ठीक है अब चलिए देखते हैं ये बरामा question देखे कहा रहा है कि उन वियोजन अभिक्रिया को एक-एक समिकरा लिखिए जिनमें उसमा प्रकास है विद्धूत के रूपों में उर्जा प्रदान की जाती है उसमा पहला उसमा द्वारा दूसरा प्रकास द्वारा तीसरा क्या कह रहा है कि विद्धूत द्वारा तो उसमा देखे क्या लिख देगे उसमा दौरा जो calcium carbonate होता है तोड़ते है calcium oxide होता है carbon dioxide में तोटे जाता है ठीक है पहला तीये हो जाएगा दूसरा क्या हो जाएगा प्रेकास-viosen दौरा मतलब की जो silver chloride रहेगी silver chloride को प्रेकास-viosen दौरा तोड़ते हैं मतलब silver और chlorine को अलग करते हैं तीसरा जो जल है जल को विध्धू तब घटम द्वारा क्या किया जाता है अलग किया जाता है तो तो यही क्या करेंगे आप note कर देंगे इसका solution हो जाएगा ठीक है अब देखते हैं अगला question क्या है question number 13 है क्या दिया गया विस्थापन है उन दो विस्थापन अभिक्रियाओं में क्या आंतर है इन अभिक्रियाओं के समिकार लिखे विस्थापन और दो विस्थापन ठीक है तो सबसे पहले चलिए देखते हैं विस्थापन में क्या विस्थापन क्या होता है यह देके इन अभिक्रियां में विस्थापन में क्या होता चुह ओडिक्रिया शिलु तत्त होता हो कम्लिट को इस योगिक करतेचंव कर देता और उसका इस्थान गार कर लेता इसे क्या नहीं सबनेगी तो क्याकर सब्सक्रिया क्या क्या ग Lazio ठीक है तो यह बन जाएगा ZNNO3 का whole choice plus 2AG ठीक है दो इस्ठापन में देखे क्या होता है दो इस्ठापन में क्या लिखेंगे दो इस्ठापन में लिखेंगे कि इन अभिक्रियाओं में उत्पादों का निर्मार दो योगिकों के बीच आयनों के आदान प्रदान से होता है दो योगिकों के बीच आयनों के आदान प्रदान से होता है जैसे देखे यहां पे दियागा AM plus BM तो क्या हो जाएगा AN plus BM हो जाएगा उदार देखे दियागा क्या दियागा 2Mos KBR plus BAI2 है Varium iodide है क्या बन रहा है 2Mosa potassium iodide plus Varium bromide बन रहा है तो यह इसका क्या लिख देंगे इसका उदारड लिख देंगे तो यह कोशन होगी यह समझ में आ गया चलिए ठीक है अभी देखे कितना कोशन बचा है चलिए अब देखे क्यों को यहां पे सर्यूशन ही बता रहा है क्यों है देखे कहा रहा कि Syl关 के सोधन में सिल्वर naitrate के विलेन में सिल्वर प्राथ करने के लिए copper धात का विस्थापन किया जाता है इस प्रतिकिरिया के लिए अभिकिरिया लिखे तो क्या लिख देंगे sejalलवर है सअपन क्या होगत है तो copper है कि इसका सल्यूसन हो जाएगा सब्सक्राइब कोई क्या कहा जाता है तो इसमें क्या लिख देंगे जिस अभिक्रिया में आविले या और शेप का निर्मार होता है मालब कि आविले जो घुले ना नीचे जाकर के बैठ जाए वही क्या होता हो शेप होता ठीक है इसका उत्तर यही हो जाएगा जिस अभिक्रिया में आविले और शेप का निर्मार होता हो शेप अभिक्रिया कहलाती है जैसे क्या है निम अभिक्रिया में बेरियम सल्फेट ठी अगला दिया क्या है अगला दीकर पहचानना कि योग या हरास के आधार पर निम्न पदों की ब्याक्षा कीजिए उपचायन दूसरे क्या है अपचायन ठीक है उपचायन और होता है आकसीजन यदि होती है ठीक है मतलब कि Oxidation में क्या होता आक्षी करने में Oxygen जुड़ती है ठीक है और देखे क्या होता आक्षीजन में क्या होती है Oxygen की कमी होती है तो उदाड़े देखे पहला दिया गया है Copper ले लिजिए प्लस O2 ले लिजिए क्या बन जाएगा CO2 बन जाएगा Carbon है प्लस O2 है क्या बन जाएगा CO2 मतलब इसमें Oxygen जुड़े हैं उप्चैन में बता रहे हैं ठीक है दूशरी लिजिए 2mol Cu Cu Copper प्लस Oxygen तो क्या बन जाएगा COO मतलब Oxygen जिसमें जुड़ती है उप्चैन होता है ठीक है और देखें अप्चैन किसमें होता है जिसमें क्या होती है जिसमें जो Oxygen की क्या हो जाती है कमी हो जाती है जैसे क्या CO2 है प्लस S2 से अभिक्रिया कराएंगे CO Carbon Mono Oxide प्लस S2O बन जाएगा Oxygen की कमी हो गई मतलब की क्या हो जा रहा है यह अप्चैन हो रहा दूसरा देखें क्या है CuO है Copper Oxide है प्लस S2 के साथ अभिक्रिया कर रहा तो क्या बन रहा है Copper Plus Hydrogen बन रहा तो यह भी इसका भी उप्चैन हो रहा है तो यह इसका solution हो जागा लिख लिजएगा ठीक है अब देखे 17 है question no 17 है क्या कह रहा है कि एक भूरे रंग का चमकदार तत्व यक्स को वाई की उपस्तित में गर्म करने परवे काले रंग का हो जाता है तब इस क्या है इस तत्व यक्स एवं उस काले रंग के योगिक का नाम बताए ठीक है भूरे रंग का चमकदार तत्व तो कौन सा होता है copper होता है ठीक है plus oxygen से कर्या करके तो क्या बन जाएगा काला बन जाएगा मलस्ति कोपर औक्साइड बना описании stud so यहीं क्या होजाएगा यह क्या है ची एक्ष खाले घ्रावले कोष्चन देखे क्या है अगला वाला कोश्चन अठा रहा देखे लोही की वस्तु को हम पेंट क्यों करते हैं तो देखे क्यों करते हैं देखे लोही पर क्या लगता जंग लगता ना संचार लगता क्यों करते हैं कि संचार की कार लोही की वस्तु है कच है होता रहता है ठीक मलब होती रहती हैं तो इह क्या कह सकते हैं उसे इन होने वाले चैसे बचाने के लिए उस पर पेंट किया जाता है ठीक है पेंट होने के लोहे और वायू का संपर्क नहीं हो पाता मतलब जब पेंट हो जाएगा तो लोहा और वायू आपस में नहीं मिल पाएंगे ठीक है और लोहे की वस्त वे बहुत समय तक चुरच्चित रहती इसलिए हम क्या करते हैं लोहे पर पेंटे करते हैं अब देखे आगे क्या करते हैं आगोला कोश्चन देगे दिया गया कोश्चन नमबर 19 देखे क्या दिया गया तेल एवं वाई वसा यूब्द खाद बदार्थो को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है कि भाइन तुर्फ ellis उपस्कित होअक्सिजन होथी इससे क्रिया करके विक्रित गंधी हो कि उनकी गंद में परिवर्तन हो जाता है कि नाइट्रोजन सामाने अताप पर आसानी से अविक्रिया नहीं कर्ती है क्योंकि नाइट्र को यूद्ध-काथ्वाग्राथु में नाइट्रोजन से प्रभावित किया क्या है संचारड है दूसरे क्या है विक्रित गनधिता है देखिके क्या उदायर दे दूसा देखे क्या विक्रित गंधिता विक्रित गंधिता को क्या लिख देंगे तेल तता वसा युक्ते खाद पदार्थू वायू वाई मतलब ऑक्सीजन की उपस्टित में किरिया करके विक्रित गंधी हो जाते हैं इस पर किरिया को विक्रित गंधीता कहते हैं ठीक है जैसे चिप्स की थैली में अक्सीजन हटाकर उसमें नाइट्रोजन जैसे कम सक्री गैस को भरना विक्रित गंधीता को रोकने के लिए कि लिए ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही अगर कहीं पर कोई मिस्टेक हो तो उसको बताईएगा ओके थैंक्यू अगर नहीं समझ में आया हो तो कमेंट करिएगा ओके और अगला देखिए लेशन का जो क्या है आमले है यह वाली रेशन का कल कल थोड़ा सा इसका इंट्रोडेक्शन देखिए ओके ओके थैंक्यू